पूर्व केंद्री मंत्री और भाश्पा नेता चौधरी बिरेंद्र सिंग ने नए कृशी कानूनों के विरोध में परदर्शन कर रहे किसानों के आंदोलन का समर्थन किया है। उन्हें साफ कर दिया है कि वह सरकार का विरोध नहीं बलकि किसानों का समर्थन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि छोटू राम विचार मंच हमारी एक संस्ता है जो पिछले 17-18 साल से किसानों के हितों के लिए कारे कर रही है। उन्होंने आवाहन किया था और मैं भी उसका एक सदस्य हूं। किसानों के साथ खड़ा हूं। मेरी एक नैतिक जिम्नेदारी भी है और मेरा धरम भी है। क्योंकि मुझे सियासत में आज तक जो भी मुझे उपलब्दियां मिली हैं। मैं ये कहता हूं कि अगर मैं शोटू राम जी का नाती ना होता तो शायद उतनी उपलब्दियां को मिल सकती थी। तो इसलिए मेरा ये फर्द है नैतिक करतव है कि मैं आज उस लड़ाई में किसान की साथ जाके खड़ा हूं। और इसलिए मैंने ये अपने साथियों से सला करके निर्ने लिया है कि इस लड़ाई के हम साक्षी बनेंगे। हमसमर्थक बढ़ेंगे और इस लडई मेरे जो साती हमा हजारों की संख्या है वह सब मिल करें यह हमें फैसला किया अर जैसे मैंने कहा कि कल से हमने अपना काम भी शुरू कर दिया। बिरेंद सिंग ने कहा कि सर्चोटू राम ही ऐसे नेता हुए हैं जिनोंने आजादी के पहले से ही कृषिश सुधारों के लिए काम शुरू कर दिया था सर्चोटू राम को आज भी किसान मसीहा के तौर पर जानते हैं उन्होंने कहा कि मेरा मानना है कि सभी मुद्धों का हल समवाद से निकल सकता है इसलिए सरकार को किसानों को विश्वास में लेना चाहिए और उनकी दिक्कतों को दूर करना चाहिए चौधरी बिरेंद सिंग ने इस बात की भी प्रशंशा की कि किसानों ने राजनितिक दलों को अब तक आंदोलन से दूर रखा है। उन्होंने कहा कि इस आंदोलन के सार्थक परिणाम निकलेंगे। गौर तलब है कि बिरेंद सिंग सांपला में किसान अंदोलन के समर्थन में उपवास पर बैठे छोटु राम विचार मंच कारकरताओं को समर्थन देने पहुंचे थे। यहां पर बिरेंद सिंग ने यह भी कहा कि अभविश में वाकिवल किसानों की ही राजनिति करेंगे। लिए यहां पर बिरेंगे।